नमस्कार दोस्तों, हमारे online tuition adda चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों यहाँ पे लिखा है जी ए आर, देखिए आर के बाद ए नहीं है, इसका मतलब ये आर का अर्थ रेफ के रूप में निकलेगा। कैसे? देखिए जी से हो जाएगा ग और ये आर के बाद तुरंत क्या है, भी है, भी आई, यानी ये होगा दोस्तों गर्वी। देखिए इस तरीके से, और टी से त गर्वित, जी यू से गु हो जाएगा, एल ए से ला हो जाएगा और बी से ब गुलाब, garvit gulab. यानी इंग्लिश में ये जो लिखा है इसको हम लोग क्या पढ़ेंगे, garvit gulab. देखिए यहाँ पे लिखा है आर ई, यानी आर ई से रे, जी आई यानी गी, एस, एस के बाद ए नहीं है, इसका मतलब आधा स हो जाएगा, टी ए से ता और एन से न, रेगिस्तान। क्या लिखा है, रेगिस्तान। उसके बाद देखिए लिखे एम ई आई एन, इसको हम लोग पढ़ेंगे में, क्या पढ़ेंगे में, यहाँ पे बिंदी रहेगा, ठीक है। रेगिस्तान में ई के यानी एक, ई से ए और के से का एक, जी यू एल ए बी गुलाब, क्या गुलाब, ए यू आर, ए यू तो औ और आर से र, और ई के यानी एक, गुलाब और एक, के ए आई, तो के ए आई से कै होता है, ठीक है। फिर के के बाद ए नहीं है, इसका मतलब आधा क और टी से ट हो जाएगा और एस से स, कैक्टस। क्या पढ़ेंगे, कैक्टस। एम ए यू यानी मौ हो जाएगा, क्या हो जाएगा, मौ। जे डबल ओ यानी ज में बड़े उ की मात्रा और डी से द, मौजूद। टी एच ई यानी थे। रेगिस्तान, देखिए यहां से खूब ध्यान से देखिए दोस्तों, रेगिस्तान में एक गुलाब और एक कैक्टस मौजूद थे। दोस्तों यह एक छोटा सा पैराग्राफ है, garvit gulab. गुलाब के ऊपर एक पैराग्राफ है, बहुत मज़ेदार पैराग्राफ है दोस्तों। इसमें बहुत सारे कठिन कठिन वर्ड भी हैं, जैसे यहाँ पे देखें गर्वित, कैक्टस, मज-, म-, मौजूद, ठीक है, रेगिस्तान, ऐसे बहुत सारे शब्द मिलेंगे। यदि आप कहीं पर भी व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे या इंस्टाग्राम पे अपने भाषा में अपने तरीके से चाहते हैं कि इंग्लिश में दोस्तों टाइपिंग करके चैटिंग करें, बात करें, या कोई आपके पास भेजा है आप देखते ही चाहते हैं कि उसको हिंदी में पढ़ दें, तो आज की इस क्लास को देखने के बाद मैं आपसे हंड्रेड परसेंट दोस्तों वादा करता हूं कि आपके इंग्लिश में बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट होने वाला है। आप आसानी से दोस्तों इंग्लिश को पढ़ना, लिखना और बोलना सीख पाएंगे। तो देखिए यहाँ पे एक गुलाब का पौधा और कैक्टस के बीच की एक कहानी है।
तो एक रेगिस्तान में एक गुलाब का पौधा और कैक्टस मौजूद थे। के एच डबल ओ यानी देखिए यहाँ पे के एच डबल ओ, तो डबल ओ है तो ख में बड़ी की मात्रा हो जाएगा खू, बी से ब खूब, एस डबल ओ यानी सु, आर ए यानी र और टी से त खूबसूरत, जी यू एल ए बी यानी गुलाब, खूबसूरत गुलाब, के ए आई यानी कै, फिर ये देखिए कैक्टस ही लिखा हुआ है, जो एक बार आप समझ लिए हैं ऊपर, वो अगर दोबारा मिलता है तो डायरेक्ट उसको पढ़ देना है। यहाँ पे मैं एक एक वर्ड को लिखते जा रहा हूँ, आप केवल देख कर भी सीख सकते हैं। तो खूबसूरत गुलाब, कैक्टस, के ए यानी का, A P A M A N, देखिए ए पी यानी ए से अ, पी से प, एम ए एन यानी मान, अपमान, के ए आर ए एन ई यानी करने, क्या हो जाएगा करने का, एच ए आर यानी हर, A V A S A R यानी ए से अ हो जाएगा, भी से व हो जाएगा, एस ए यानी स और आर से र, अवसर, एल ई यानी ले, जी ए यानी गा, लेगा, अवसर लेगा, ए एन वाई, ए से अ, एन से आधा न और वाई से अन्य, पी ए यू यानी पौ, डी एच ओ और एन पौधों, अन्य पौधों, एन ई यानी ने, के ए आई यानी कै, फिर के से आधा क, टी ए एस यानी कैक्टस का, कैक्टस का, B A C H A V यानी बचाव, के A R A N E करने, के डबल ई की, करने की, के ओ को, एस एच आई यानी शी और फिर एस एच से श, कोशिश, करने की कोशिश। उसके बाद देखिए यहाँ पे के डबल ई यानी की, कोशिश की, एल ई यानी ले, के आई यानी की और एन से न, लेकिन, जी यू यानी गु, एल ए यानी ला और बी से ब, गुलाब, ए पी ए एन ई अपने, आर डबल ओ पी रूप, आर ए एन जी रंग, रूप रंग, के ओ को, रूप रंग को, एल ई के ए आर लेकर, बी ए ब एच यू हु टी से त बहुत, ए डी एच आई के अधिक, बहुत अधिक, जे यू यानी जू, एन डबल ओ यानी नू और एन से न, जुनून, टी एच ए यानी था, अधिक जुनून था, वी आई यानी वी, एस एच ई यानी शे और फिर एस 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 विशेष, आर डबल ओ पी रूप से, विशेष रूप से, B H double E S H A N, B H double E यानी भी, एस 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 और एन से न, भीषण, विशेष रूप से भीषण। जी ए आर, देखिए आर के बाद ए नहीं है, इसका मतलब है कि ऐसे होगा, गर्मी, यहाँ पर रेफ की मात्रा होगा, गर्मी। के डी ए यू यानी दो, आर ए यानी रा और एन से न, दौरान, पी ए एन आई पानी, N A H I N नहीं, टी एच ए यानी था, जी यू गु एल ए ला बी से बा गुलाब, एम यू मु, R A J H A N E मुरझाने, गुलाब मुरझाने, एल ए जी ए लगा, एल ई ले के आई की और एन से न, लेकिन, गुलाब मुरझाने लगा लेकिन, के ए आई कै, फिर के से आधा क, टी से ट और एस से स, कैक्टस, जी ए यू गौ, आर ए आई रे, वाई ओ एन गौरैयों, क्या पढ़ेंगे? गौरैयों के एस, देखिए गौरैयों के एल आई ई यानी लिए, पी ए एन आई पानी का, एस आर ओ टी स्रोत, पानी का स्रोत, बी ए एन बन, जी ए वाई ए गया, बन गया, टी एच ए था, गुलाब ने कैक्टस, कैक्टस से पानी मांगा, क्या पढ़ेंगे? M A N G A मांगा, ए यू आर और ए सी एच फिर सी डबल एच ए अच्छा, क्या पढ़ेंगे? अच्छा, Cactus, cactus, T U R A N T तुरंत, टी ए आई तय, वाई ए आर यानी तैयार, अच्छा कैक्टस तुरंत तैयार, एच ओ यानी हो, जी ए वाई ए यानी गया, हो गया, एस डबल ई के एच यानी सीख, के ए बी एच आई कभी भी, किसी, के आई एस आई किसी, के ओ को, आई एस इस, ए डी एच ए आर आधार, क्या पढ़ेंगे? आधार, पी ए आर पर, एम ए टी मत, ए एन के आई ई आंखें, क्या पढ़ेंगे? आंखें, की, वह, वी ए एच वह, के ए आई एस ए कैसा, डी आई के एच ए टी ए दिखता है। कभी भी किसी को इस आधार पर मत आंकें कि वह कैसा दिखता है। हो सकता है दोस्तों वो आपके लिए बुरा दिख रहा हो, आपके लिए यूजलेस दिख रहा हो, लेकिन एक ऐसा समय आएगा कि वही आपके काम आने वाला है। ऐसा होता भी है। या आप किसी के लिए बुरे हों, लेकिन समय का इंतजार कीजिए, एक दिन ऐसा आएगा कि आपके बिना उसका एक भी काम नहीं होने वाला होगा और आपको आकर वो रिक्वेस्ट करेंगे। तो दोस्तों हर चीज़ का इस दुनिया में महत्व होता है, अपना इम्पोर्टेंस है। तो दोस्तों यह कहानी आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा होगा तो दोस्तों लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार हैं या पुराने हैं, सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज की क्लास यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं अगले क्लास में। जय हिंद।